हेलो बच्चों, तो जैसा कि आप सबको पता है कि CUET का नोटिफिकेशन आ चुका है, आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। तो किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म भरना है वो सारा इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे, ताकि आप किसी भी तरह की कोई भी मिस्टेक ना कर सकें। क्योंकि जब आप एडमिशन फॉर्म भरेंगे तो आपको इसको केयरफुली भरना है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको थोड़ा ध्यान रखनी पड़ेंगी, तो इसलिए ये वाला वीडियो है, इसमें मैं पूरा आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे भरना है, और साथ में एक वीडियो मैं आपको और दूंगा, उसमें आपको ये बताऊंगा कि आपको किस तरीके से अपने जो सब्जेक्ट्स हैं उनका सिलेक्शन करना है और किस तरह से आपको यूनिवर्सिटीज़ का सिलेक्शन करना है, ताकि आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट ना रहे जब आप ये फॉर्म भरने के लिए बैठें। तो बिल्कुल भी जल्दबाजी मत कीजिए, समझ लीजिए पूरा प्रोसेस क्या है, कैसे भरना है, लेकिन जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है कि आपको किस तरीके से फॉर्म भरना है। पहले सारी चीज़ों को अच्छे से समझ लेना है कि कौन से सब्जेक्ट आपको चूज़ करने हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी आपको सिलेक्ट करनी है और डोमेन सब्जेक्ट कैसे सिलेक्ट करने हैं, लैंग्वेज कब सिलेक्ट करना है और जनरल टेस्ट कब सिलेक्ट करना है। सारी चीज़ें पहले अच्छे तरीके से समझ लेंगे, उसके बाद फिर हम भरेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो CUET की साइट है, C U T dot Samarth dot A C dot in, ये साइट पर जाना है और ये साइट पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, साइन इन और रजिस्टर। तो पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी साइन इन किया, आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है, अगर मान लो आपने लास्ट ईयर CUET दिया हुआ होगा तो आपके पास जो उसका डिटेल होगा तो आप उसके थ्रू भी यहाँ पर साइन इन करके फिर आप आगे उसको कर सकते हैं। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। तो आप रजिस्टर यहाँ पर करेंगे और रजिस्टर करने के बाद आपके सामने जो विंडो ओपन होगी उसके अंदर ये सबसे पहले करा है कि आपको डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो आपको डाउनलोड कर लेना है, जिसके अंदर आपकी सारी की सारी चीज़ें जो CUET से रिलेटेड है, जितने भी क्वेश्चन हैं ना, आपको सबके आंसर लगभग लगभग वहाँ पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर इस पर आप क्लिक करेंगे तो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड हो जाएगा। मैं भी उसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ, उसको मैं अलग एक वीडियो में बताऊँगा आपको कि क्या-क्या चीज़ें उसके अंदर हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन है, उसको आप थोड़ा ध्यान से समझ लीजिएगा कि क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये है कि जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे तो जो आपके पास पासपोर्ट साइज फ़ोटो होनी चाहिए, the recent photograph should be either in colour और ब्लैक एंड वाइट, मतलब कलर भी फोटो हो सकती है, ब्लैक एंड वाइट भी हो सकती है, with 80% face without mask, यानी क्लियरली आपका 80% फेस जो है ना वो दिखाई देना चाहिए उसमें, visible including ears against a white background. तो वाइट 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 आप ना वाइट बैकग्राउंड लेंगे पीछे तो उसके अंदर आपकी जो ईयर्स है ना ये भी दिखने चाहिए, विजिबल होने चाहिए, इसलिए फ़ोटो भी बड़े अच्छे से खिंचवानी है आपको, ठीक है। और scan photograph and signature should be in JPG, JPEG format, इस फॉर्मेट के अंदर होने चाहिए जिसमें क्लियरली लेजिबल होने चाहिए वो। The size of the scan photograph should be between ten K B to two hundred K B. The size of the scan signature should be between four K B to thirty K B, and the size of the scanned copy of the category certificate should be in the PDF between 50 KB to 300 KB. The size of the scanned copy of the PWBD certificate should be in PDF between 15 KB to 300 KB. तो ये सारी चीज़ें आप पहले करके रख लेंगे ताकि आप जब फॉर्म फिल करें तो उसमें बीच में आप डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि जब यहाँ फॉर्म फिल करते हैं तब आपको पता लगता है ना कि यार ये वाला साइज़ आपके पास है लेकिन ये साइज़ तो उसमें चल नहीं रहा है, फिर आपको उसको रिसाइज़ करना पड़ता है, तो वहाँ पर थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन होता है। तो बेटर है कि आप ये चीज़ पहले से प्रिपेयर करके रख लें जो जो आपको वहाँ पर अपलोड करना है।
उसके बाद जब आप यहाँ पर फॉर्म पे जाएंगे, सबसे नीचे अगर आप जाएंगे, ये इसका आपको फ़ीस स्ट्रक्चर दे रखा है, ठीक है। तो सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर पहले क्लिक करना पड़ेगा कि I have downloaded the information bulletin. तो फिलहाल हम नहीं कर रहे हैं, फिलहाल हम इसको चेक कर देंगे बस, ठीक है। डाउनलोड हम कर लेंगे बाद में। आपको पहले डाउनलोड करके सारा कुछ पढ़ लेना उसमें से, फिर उसके बाद प्रोसीड करना है। तो जब आप प्रोसीड करोगे तो आपके सामने एक Registration form आएगा। Registration form आपको फिल करना है। इसके अंदर candidate name as per class twelfth, tenth और इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट, जो आपके टेंथ के सर्टिफिकेट पर नाम होता है आपका, वो बिल्कुल स्पेलिंग सही बिल्कुल होनी चाहिए, वही नाम आपको यहाँ पर फिल करना है, उसमें कुछ भी चेंजेस आपको नहीं करने हैं। Father's name, mother's name, guardians name, अगर फादर मदर नहीं है तो गार्जियंस का नेम आप डाल सकते हैं। कैंडिडेट की date of birth, gender, nationality, identity type और वैलिड आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो ये आइडेंटिटी टाइप जब आप डालेंगे इसमें, तो यहाँ पर आप कौन सी लेंगे, PAN card, school ID card, passport, voter ID. अगर आप मान लो पैन कार्ड लेते हो, अगर पैन कार्ड अगर बना हुआ है तो जो पैन कार्ड का जो नंबर होता है, पैन कार्ड नंबर, वो आपको यहाँ पर डालना है। एंटर वैलिड आइडेंटिफिकेशन नंबर, वो नंबर अगर आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर दें तो आधार कार्ड का आपको नंबर डालना है। जो ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेंगे उसके हिसाब से आपको देख लेना जो आपके पास है। School ID card, passport, voter ID, ration card, bank passbook with photograph, driving licence, other valid government identity with photograph, यानी आधार कार्ड भी यहाँ पर आप डाल सकते हो। लेकिन जो भी आप डालोगे उसका नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद फिर यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस, एड्रेस अपना जो भी आपका एड्रेस होगा वो एड्रेस आपको फिल कर देना है। ईमेल एड्रेस डालना बहुत ज़रूरी है कहीं कम्युनिकेशन के लिए, क्योंकि ऑनलाइन आप फॉर्म भर रहे हो तो कम्युनिकेशन आपका ईमेल या मैसेज के थ्रू होगा, तो ईमेल आपको सही से डाल देना है और कंफर्म फिर इसको करना है ईमेल एड्रेस को। Mobile number without country code और ज़ीरो, यानी आपको सीधे सीधे नंबर आपने डालना है। Confirm mobile number, mobile number को आप कंफर्म करना है और इसके अलावा एक और ऑल्टरनेट नंबर भी आप दे दें इन केस यहाँ पर नंबर कोई काम नहीं करता तो दूसरे नंबर पर आपको मैसेजेस मिल सके। परमानेंट एड्रेस में अगर आपके पास एड्रेस वो सेम था जो आपने पहले भरा था तो उस पर क्लिक कर देंगे तो आपका सेम वही एड्रेस आ जाएगा। और उसके बाद फिर आपको पासवर्ड एक चूज़ करना है। पासवर्ड जो भी आप चूज़ करोगे मिनिमम एट कैरेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए। कंफर्म करना है पासवर्ड को। सिक्योरिटी क्वेश्चन एक बनाना है कि इनकेस अगर आप पासवर्ड पूछ भूल जाते हो तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चन के थ्रू आप वापस जो है ना अपना जो अकाउंट है उसको लॉगिन कर सकते हो। और सिक्योरिटी आंसर वहाँ पर आपको लिखना है और उसके बाद सिक्योरिटी पिन यहाँ पर जनरेट होगा, वो सिक्योरिटी पिन यहाँ पर ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद सिक्योरिटी पिन यहाँ पर जो दे रखा है आपको वो यहाँ पर आपको डालना है और या सबमिट का बटन करेंगे तब आपका ये फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा और आप रजिस्टर हो जाएंगे। तो ये सारा प्रोसेस करने के बाद फिर हम आगे बढ़ पाएंगे। तो ये सारा प्रोसेस मैं कर लेता हूँ एक बार, फिर उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो जब आप अपना ये फॉर्म पूरा कंप्लीट कर लोगे, फॉर्म कंप्लीट करने के बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके पास ये आएगा submit and send OTP to the mobile, यानी जो फॉर्म आपने पूरा फिल किया है उसको पहले आपको वेरीफाई कर लेना है कि सारा कुछ आपने सही भरा है नहीं भरा। अगर कुछ आपको लगता है गलत है तो एडिट Registration डिटेल पे जाके आप दोबारा उसको ठीक कर सकते हो। और जब आप कंफर्म हो जाओ अच्छी तरह कि आपने जो कुछ भरा है उसमें ठीक भरा है, उसके बाद आप submit and send OTP to the mobile कर देंगे। अब जैसे आप यहाँ सबमिट करोगे तो ये कह रहा है कि वेरीफाई योर डिटेल, If you want to proceed click okay, else cancel, else cancel. तो मतलब आपसे दोबारा एक बार फिर पूछ रहा है कि आपने कंफर्म कर लिया नहीं कर लिया, तो हमने कह दिया कि हमने कंफर्म कर लिया है, ठीक है। आप अच्छी तरह से कंफर्म कर लेना। अच्छा, यहाँ पर ये मुझे चेक करना पड़ेगा कि मैंने अपना नाम कंफर्म कर लिया है, father's name, email address, present address, date of birth, mother's name, mobile, permanent address, ये सब मैंने कंफर्म कर लिया है। ये पूछ रहा है जब ये ग्रीन हो जाएगा तब उसके बाद आप यहाँ पर सेंड करेंगे और अब हम यहाँ पर ओके, ओके पर क्लिक करेंगे। अब जाके आपको नेक्स्ट विंडो पर लेके जाएगा, ठीक है। अब जाके आपको यहाँ पर आपका एक वेरिफिकेशन कोड जो है यहाँ पर वो जनरेट हो जाएगा। जो मोबाइल नंबर आपके, आपका है वो आपका वेरिफिकेशन एप्लीकेशन कोड यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद आपके पास ये मैसेज आ जाएगा verification code has been sent to your mobile number. तो उसके लिए आप नीचे जाएंगे और नीचे जो आपके पास ओटीपी आया है उस ओटीपी को आप यहाँ पर डाल देंगे। तो हम यहाँ पर ओटीपी डाल देते हैं, हमारा ओटीपी जो भी आया है, सॉरी ओटीपी, तो ये ओटीपी मेरे पास आया है। यहाँ पर सिक्योरिटी पिन जो आपको यहाँ दे रखा है वो सिक्योरिटी पिन आप डाल देंगे, three eight two, three eight two six five और सेवन सेवन, ये डाल के आप सबमिट करेंगे। तो सबमिट करने के बाद ये कह रहा है कि इनवैलिड ओटीपी, ओटीपी लगता है हमने गलत डाल दिया है। तो फिर से हम ओटीपी डालते हैं, क्या डाला था, 528। अच्छा, दोबारा एक ओटीपी आया है वो डालते हैं, one two six five double two, one two six five double two. और जो कैप्चा है हमारे पास three eight two, three eight two six five double seven, ये हमने डाला। उसके बाद सबमिट करते हैं, अब देखते हैं सही है कि नहीं। हाँ जी, अब यहाँ पर जो एप्लीकेशन नंबर आपका यहाँ पर आ गया, तो इसका मतलब आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। तो जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दो ऑप्शन है। अगर आप लॉग आउट कर देते हो तो यहाँ से लॉग आउट हो जाओगे, लेकिन वापस लॉगिन आप अपने एप्लीकेशन नंबर से आप कर सकते हो और एप्लीकेशन नंबर भी आपके पास मैसेज में आ जाएगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पर जाना है कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म। तो इस एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है, जैसे मैंने अपना नाम डाल दिया और बाकी सारी जो डिटेल है वो सब यहाँ पर आप डाल देंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पर रैंडमली डाल दिया है कुछ भी, आप अपने हिसाब से डालेंगे जो जो आपकी रिक्वायरमेंट है।
यह सारी ये पूरी फिल कर देनी है आपको सारा कुछ यहाँ पर। और इसके अलावा यहाँ पर अदर कोटा एंड कैटेगरी, जो ऊपर जो आपकी पर्सनल डिटेल्स हैं, एड्रेस वगैरह सब कुछ है, यहाँ पर अब आपको डालना है कि अगर आप किसी कोटा से बिलोंग करते हैं तो वो भी आपको डालना है। Do you belong to below poverty line, are you Kashmiri migrant, ward of defence personnel, claim for NCC quota, claim for sports quota, are you a ward of university employee, ठीक है, यानी आपके पेरेंट्स अगर यूनिवर्सिटी में काम करते हैं तो वो भी आप यहाँ पर उसका भी कुछ ना कुछ आपको रिजर्वेशन यहाँ पर मिलेगा। ये सारा करके आपको सेव कर देना है। तो सेव करने के बाद ये हमें नेक्स्ट विंडो पर लेके जाएगा। नेक्स्ट विंडो में फिर आपको ये सारा अपना जो डाटा है उसको रिव्यू करना है, ठीक है। रिव्यू करने के बाद यहाँ पर कह रहा है प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन, तो पहले आप यहाँ पर सारा कुछ रिव्यू कर लेना। अगर अपडेट करना है तो अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद फिर आपको यहाँ पर इसको रिव्यू करना है और उसके बाद फिर प्रोसीड करेंगे। तो प्रोसीड के बाद हम नेक्स्ट सेक्शन पे आ जाएंगे। तो उसके बाद आपसे यहाँ पर ही एजुकेशनल डिटेल्स हमारी मांग रहा है। तो एजुकेशनल डिटेल में अगर आपको यहाँ क्लास टेंथ और इक्विवेलेंट, यहाँ टेंथ का आपको भर-, भरना है, तो टेंथ क्लास आपने अगर पास कर ली है तो पास पे आप क्या कर देंगे, कब। उसके बाद जब हम इसको सेव करेंगे तो सेव करने के बाद फिर आपको ये नेक्स्ट स्टेप पर लेके जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन जो मैंने नहीं डाली थी वो आपके पास यहाँ पर मैसेज आ जाएगा कि भाई ये इन्फॉर्मेशन आपकी गलत है, तो उसको आप ठीक कर लेंगे। तो यहाँ पर अभी जो मैंने रैंडमली यहाँ पर फिर इसने दिखा दिया कि भाई ये चीज़ आपकी गलत है। एंटर मैक्सिमम मार्क्स, चलो हम डाल देते हैं यहाँ पर, मान लो पाँच सब्जेक्ट हैं तो पाँच सौ हो गए। मार्क्स ऑब्टेन मान लो हमको चार सौ मार्क्स मिल गए, ठीक है। ज़्यादा होशियार हम नहीं हैं पढ़ाई में, परसेंटेज बन गई हमारी, चलो ठीक है जी। तो उसके बाद फिर हमने सेव किया। तो सेव करने पर आपके पास ये आपको नेक्स्ट विंडो में, अगर आपका यहाँ पर डिटेल करेक्ट नहीं होगी तो आपको ये नेक्स्ट विंडो पर लेके जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो नेक्स्ट विंडो पे हम आ गए, ये सारा कुछ डिटेल जो हमने फिल करा था वो आ गया। अब कहता है कि आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन, उसके बाद आप नेक्स्ट सेक्शन पे प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पर बड़े ध्यान से आपको डालना है examination centre details. Last year जब एग्जाम हुआ था तो बच्चे परेशान हो गए थे कि उनका रेजिडेंस कहीं पर था, सेंटर कहीं पर दूर डाल दिया, ठीक है। तो पिछले साल तो खैर काफ़ी सारा गड़बड़ हुई थी, लेकिन इस साल उम्मीद है ऐसा नहीं होगा। तो जो सेंटर सिटी है, प्रेफरेंस आप अपनी डालना जो आपकी नियरेस्ट पड़ेगा, यानी जहाँ पर आप ईजिली जा सकते हैं। जैसे मान लो मैं दिल्ली डाल देता हूँ, तो दिल्ली में फिर आपसे सिटी पूछेगा, तो यहाँ पर तो दिल्ली में तो सिटी कोई आएगी नहीं, बस न्यू दिल्ली। मगर आप कोई और स्टेट डालते हैं, जैसे मैं दूसरा अगर ऑप्शन डालता हूँ तो मान लो, मान लो हरियाणा डाल दिया, तो यहाँ पर फिर आपसे सिटी पूछेगा, ये फरीदाबाद, गुड़गांव, दो ही जगह सेंटर है यहाँ पर, तो आपको फिर वही डालना पड़ेगा। जो इसमें ऑप्शन अवेलेबल है वही आपको डालने पड़ेंगे। उसके बाद इसको आप सेव कर देंगे। सेव करने के बाद फिर ये नेक्स्ट उस पर लेके जाएगा आपको। अब यहाँ पर आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन, जो भी आप फिल करोगे हमेशा उसके बाद अपडेट करने के लिए आपसे पूछेगा ताकि आपने कुछ गलत फिल कर दिया तो उसको आप ठीक कर सको। अब आपको यहाँ पर अपने जो कोर्सेज हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं। तो कोर्सेज़ के लिए आपके पास चॉइसेस जैसे आ जाती है, मान लो आपने पहले यहाँ पर क्लिक करा तो आपके पास मान लो यूनिवर्सिटीज़ आ गई, तो सपोज़ हमने यूनिवर्सिटी ले ली, अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज़ ले ली। अब यहाँ पर मेरे को कौन सा कोर्स के लिए मैं यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ, तो वो कोर्सेज यहाँ पर जो जो अवेलेबल हैं वो आ गए। मान लो मैंने यहाँ पर कर रहा हूँ डिप्लोमा इन फार्मेसी, तो ये मैंने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद ये यहाँ पर आ गया। अब उसके बाद मान लो आप और चाहते हो कि और दूसरी यूनिवर्सिटी आप ऐड करो, तो आपने यहाँ पर फिर क्लिक किया। अब मान लो हम यहाँ पर ले लेते हैं बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी। यहाँ से हम क्या करना चाह रहे हैं भाई, यहाँ से हम बीएससी ऑनर्स करना चाह रहे हैं, इसको ऐड कर दिया। तो इस तरह से आप जो जो यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट कर रहे हो उनको आप यहाँ पर ऐड करते जाओ, तीन चार पाँच जो भी यूनिवर्सिटीज़ आप टारगेट कर रहे हो, और वहाँ पर आप कौन सा कोर्स करना चाह रहे हो, कौन सा आ, क्या सब्जेक्ट आप लेना चाह रहे हो, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर फिल करना है। तो इसके बारे में मैं डिटेल में एक वीडियो और बना दूंगा कि आपको किस तरीके से कोर्सेज़ को सिलेक्ट करना है, कितने कोर्सेज़ को सिलेक्ट करना है और कैसे करना है। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पर किया। अगर आप चाहते हो कि आपने कुछ गलत भर दिया तो उसको आप यहाँ पर जाके रिमूव कर सकते हो। तो आपने मान लो यहाँ पर भर दिया, उसके बाद हमने इसको रिव्यू किया, तो रिव्यू में हमारे पास ये आ गया भी हमने दो यूनिवर्सिटी बढ़ी थी, अपडेट करना है तो अपडेट कर दो। और उसके बाद अच्छा यहाँ पर आपको देखो ये भी लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट भी साथ साथ इसने यहाँ पर दे दी, ये बड़ी अच्छी बात करी है। यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट दे दी कि अगर आप बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी पर जाकर बीएससी ऑनर्स आप करना चाहते हो तो आपको सेक्शन वन में से एक लैंग्वेज चूज़ करनी पड़ेगी, any of the listed language में भी चूजन। फिर आपको सेक्शन दो और तीन में से chemistry, geography, physics, biology, mathematics, इनमें से कोई तीन आपको सब्जेक्ट चूज़ करने पड़ेंगे। ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर भी अवेलेबल है। तो आपको यूनिवर्सिटीज़ की अगर वेबसाइट में जाने में दिक्कत आती है, वहाँ से अगर आप नहीं देखना चाहते तो आप यहाँ से भी देख सकते हो। ऐसे यहाँ पर अगर आप अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज़ से करना चाहते हो केमिस्ट्री डिप्लोमा इन फार्मेसी, तो आपके लिए इसके लिए आपके पास केमिस्ट्री और इंग्लिश ये दो सब्जेक्ट होने ज़रूरी है। तो आप इन दो सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देके यहाँ पर इसके लिए एलिजिबल हो सकते हो। अगर आपको लगता है कि मान लो आप किसी और यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो, मान लो हमने सेलेक्ट करा, हमने सेलेक्ट कर लिया मान लो दिल्ली यूनिवर्सिटी, कहाँ गई जी Delhi university, university of Delhi. बहुत से बच्चों का क्वेश्चन रहता है कि सर इको ऑनर्स हमें मिल पाएगी नहीं मिल पाएगी, तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली पे गए, यहाँ पर आपने प्रोग्राम चूज़ किया, आपने चूज़ किया यहाँ पर इकोनॉमिक्स ऑनर्स।
जी यहाँ पर बी ए ऑनर्स इकोनॉमिक्स, ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक करेंगे, इसको ऐड करेंगे। ऐड करने पर यहाँ पर आपको क्या चाहिए, देखो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में बी ए ऑनर्स या इकोनॉमिक्स आप लेना चाहते हो तो any one from section one, section one में से आपको कोई एक चूज़ करना है, मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसलिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि आपके पास अप्लाइड है तो इको ऑनर्स में आप नहीं जा सकते। Plus any two from section two, यानी मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स में से तो ये तो कंपलसरी है, और इसके अलावा आपको सेक्शन टू में से कोई भी दो सब्जेक्ट और ले लेने हैं तो आपको इको ऑनर्स के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट चूज़ करना चाहते हो उसमें आप देखो कि एलिजिबिलिटी क्या-क्या है। अगर यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, जैसे अब इसमें लिखा हुआ है कि यहाँ पर मैथमेटिक्स, तो आप जो पेपर देने जाओगे आप मैथमेटिक्स का पेपर देने जाओगे, आप, आप अप्लाइड मैथमेटिक्स का पेपर नहीं दे रहे हो। तो अगर आप यहाँ पर इस वाले सब्जेक्ट, इस वाले इसमें भी आप जाते हो तो यहाँ भी आप एलिजिबल हो अगर आपके पास अप्लाइड मैथमेटिक्स है, क्योंकि आप पेपर, आप पेपर मैथमेटिक्स का दे रहे हो, उसके अंदर फिर जाके दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा कि अप्लाइड आप दे रहे हो या फिर मैथमेटिक्स दे रहे हो। तो आपका स्कोर जो काउंट होगा वो मैथमेटिक्स का स्कोर काउंट होगा। ठीक है, यहाँ हमने अपडेट किया। अपडेट करने के बाद फिर हम जाएंगे आगे नेक्स्ट स्टेप पर, प्रोसीड टू नेक्स्ट सिलेक्शन। अब यहाँ पर आप जाएंगे तो अब आपके पास सिलेक्ट टेस्ट पेपर, अब आपको टेस्ट पेपर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर जब आप टेस्ट पेपर सिलेक्ट करोगे तो आपको सब्जेक्ट वन सेलेक्ट कर लिया, मान लो आपने इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया, आपने एक ही लैंग्वेज देनी है। अगर आपने दो लैंग्वेज देनी है तो मान लो आपने दूसरी लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर ली। उसके बाद आपने जो डोमेन सब्जेक्ट है उसमें से आपने सेलेक्ट किया। अब डोमेन सब्जेक्ट की जो लिस्ट है उसमें से आपको ध्यान देना है कि आपको क्या-क्या सेलेक्ट करना है। ठीक है, यहाँ पर सारे ऑप्शन है आपके पास। जैसे मान लो केमिस्ट्री सेलेक्ट करना है, मैंने केमिस्ट्री कर लिया। ठीक है, मेरे को मान लो मैथमेटिक्स सेलेक्ट करना है तो मैं मैथमेटिक्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये मैथमेटिक्स आपने सेलेक्ट करा है तो इसके अंदर आपको अप्लाइड और कोर दोनों के ऑप्शन मिलेंगे जब आप एग्जाम दोगे, यहाँ पर नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब इसका मीडियम जो होगा वो मीडियम भी आपने सेलेक्ट कर लिया, आपने मीडियम सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, इसी तरह से आप जितने भी जो आप यूनिवर्सिटीज़ को या कोर्स को टारगेट कर रहे हो उसके हिसाब से आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। और सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद मान लो आपने यहाँ पर बिजनेस स्टडी सेलेक्ट करना है तो बिजनेस सेलेक्ट कर लिया, उसका मीडियम आपने दे दिया। अगर आप जनरल टेस्ट सेलेक्ट करते हो तो जनरल टेस्ट कहाँ पर है, जनरल टेस्ट में देखा लास्ट में पाएगा आपको, हाँ जनरल टेस्ट ये आ गया। उसके बाद इस तरह जो जो आपको कोर्सेज करने हैं वो सारे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो हम यहाँ पर फटाफट कर लेते हैं सभी में। अगर आप कोई नहीं देना चाहते हो, इसके अलावा मान लो आपने छः पेपर सेलेक्ट कर लिए, आप सात आठ नौ दस नहीं देना चाहते हो तो भी आपको यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये ग्रीन जब तक नहीं होगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ोगे।
तो चलो हम यहाँ पर सोशोलॉजी कुछ भी डाल देते हैं, मैं अभी कुछ भी डाल रहा हूँ, ठीक है। तो फिर वहाँ पर मीडियम भी डालना पड़ेगा, तो उससे बढ़िया हम यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल ही कर देते हैं। यहाँ पर हमने मीडियम डाल दिया जी। अब उसके बाद फिर आप नेक्स्ट स्टेप के लिए इसको सेव करेंगे। सेव सेव हो जा भाई, क्यों नहीं हुआ, कुछ रेड नहीं होना चाहिए बस। Test paper declaration can not be blank, तो डिक्लेरेशन कहाँ पर है भाई, डिक्लेरेशन कहाँ पर है, अच्छा इसको चेक करना है, फिर उसको बाद आप सेव करना है। सेव हो गया जी। अब उसके बाद ये आपका रिव्यू हो गया, ठीक है, रिव्यू हो गया, ये हो गया। उसके बाद फिर आप नेक्स्ट सेक्शन पे जाएंगे। अब नेक्स्ट सेक्शन पे आप जाके यहाँ पर अब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ये मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था आपको, यहाँ पर भी साइज़ वगैरह के बारे में लिखा हुआ है कि किसका क्या क्या साइज़ होना चाहिए। ये डॉक्यूमेंट आप अपलोड करके, सिग्नेचर, आपका जो फोटोग्राफ है वो, ये सारा अपलोड करके फिर आप यहाँ पर प्रीव्यू सेक्शन पे जाएंगे। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि अभी हमने अपलोड नहीं करा है। तो ये सारा कुछ होने के बाद फिर आप नेक्स्ट जब उस पर जाएंगे, क्योंकि ये मैं यहाँ पर अपलोड नहीं कर रहा हूँ ये सब चीज़ें, उसके बाद फिर आपका बस एक ऑप्शन रह जाएगा जो फ़ी पेमेंट है। तो फ़ी में पेमेंट करने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको जो रोल नंबर मिलेगा, एडमिट कार्ड मिलेगा, उसके लिए आपको डेट पता है कि कब मिलेगा, तो वो जब आपको मिलेगा उसके बाद आपके एग्ज़ाम होगा, उसके लिए आपको एग्ज़ाम देने जाना है। तो लेकिन जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो सारा मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। और फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, कोई भी डाउट है वो आप पूछ सकते हो। और CUET की प्रिपरेशन के लिए applied mathematics का जो, और applied mathematics plus general test, मतलब दोनों अलग-अलग कोर्सेज होंगे, तो उसका हम कोर्सेज Gaur Classes पर ज़रूर स्टार्ट करेंगे और उसके बारे में मैं नोटिफिकेशन आपको ज़रूर दे दूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.